ये है हमारे गांव का सबसे ज़्यादा हॉन्टेड पैलेस। और hey what's up people, welcome back to another vlog. I hope you guys absolutely fine. Guys, today I am showing you most haunted palace in my village. ये देखिए दोस्तों, सबसे ज़्यादा हॉन्टेड पैलेस हमारा ये यहाँ पे हमारे गांव में ये है। दिखाता हूँ आपको बैक कैमरे से। बस आ गया यूनिस, यही था बस वहाँ पत्ते। तो गाइज़ ये है हमारे गांव का सबसे ज़्यादा हॉन्टेड पैलेस। और आपको एक चीज़ और बता दूं दोस्तों, ये जो पुल है, you can't imagine, इसमें एक भी मतलब कोई सरिया टाइप का नहीं लगा लगा हुआ है। लगभग 200 साल पुराना ये पुल था और इस बार ये टूट गया है। अभी वो मेरे सामने सुबह के टाइम दोस्त जब मैं रनिंग कर रहा था तो मेरे सामने ही, मेरे से कुछ देर पहले इस पानी का ये ऊपर से पानी आता है दोस्त, इधर पहाड़ों में से। आपको दिखाता हूँ अभी इधर पहाड़ भी आपको शो हो रहे हो शायद हो जाएंगे। अभी तो थोड़ा सा वेदर में कुछ, हाँ दोस्तों अच्छे से सो रहे हैं। देखिए उस साइड में वो जो पहाड़ है। और इस हमारे यहाँ के हॉन्टेड पैलेस के किस्से बहुत दूर दूर तक हैं। बहुत पॉपुलर है पॉपुलर है दोस्तों ये हमारे यहाँ का। और मुझे नहीं पता कि <laughs> मेरे साथ क्या हो गया कुछ। वैसे तो अब तो इतना कोई डर नहीं है, लेकिन फिर भी मैं जिस टाइम पे वीडियो बना रहा हूँ इस टाइम पे अभी यहाँ पे इलाके में भी कोई नहीं है आसपास भी। ये देखिए, इसका किस्सा बता दूँ दोस्तों आपको मैं। एक बार क्या हुआ, जिस मालिक का ये बाग है वो हमारे जो हमारा फार्म हाउस है वहाँ पर आता था। और अंदर से भी दिखाऊंगा आपको दोस्तों। तो वो आता था, तो एक बार उसने वो बता रहा था कि जैसे ही मैं वहाँ से उतरा और ये जो रेत है, सैंड है ये रेत, तो यहाँ पर दो लड़कियाँ बैठी हुई थी। और तो उसने शायद उनको बोला कि कि बेटा तुम यहाँ पे क्या कर रहे थे, क्या कर रहे हो। तो इतना मतलब जैसे ही उन्होंने जो वो जो बंदा था और में लड़कियाँ थी, उन्होंने एक दूसरे की आँखों में देखा तो वो बता रहा था कि एकदम इतनी आँखें उनकी लाल हो रही थी कि जिसकी कोई हद नहीं। तो वो जब डर के मतलब हमारा इधर फार्म फार्म हाउस है यहाँ पे, वहाँ पे गया था। मैंने सोचा चलो आपको, वैसे तो मेरा मूड था कि मैं किसी कभी दिन में आपको ये पैलेस दिखाऊंगा, आ, मतलब मॉर्निंग में, अर्ली मॉर्निंग में, लेकिन मैं अभी इधर साइकिलिंग कर रहा था तो इस वजह से मैंने सोचा कि चलो मैं अभी दिखाई दूँ, क्योंकि यार मैंने आपको पहले भी बताया है, वीडियो बनाने के चक्कर में नहीं, काम करने के चक्कर में वीडियो नहीं बन पा रही है, क्योंकि काम ही ऐसा। और देखिए दोस्तों, ये पुल अभी बना है, जब ये ख़राब हो गया था तो तब ये ये पुल लास्ट टाइम ये बना है। इसकी स्टोरीज़ बहुत ज़्यादा हैं। एक स्टोरी इसकी वो है कि जैसे भी इस पुल पे को कोई भी रात के टाइम गुजरता है तो पता नहीं वो अलग अलग मानना है सभी का कि क्या बोलते हैं, वो गाड़ी हो चाहे या तो वो बंद कर लेता है, हॉर्न वगैरह नहीं बजाता है। और कुछ लोग जो है इस पुल पे को जब जाते हैं तो वो जो है हॉर्न का यूज़ करते हैं। और ये जो ये जो पुल है दोस्तों, ये अंग्रेज़ों ने बनाया था कभी के टाइम में। जूम आउट। तो जिन अंग्रेज़ों ने ये पुल बनाया था, ये साथ में ही यहीं पे ही आपको दिखाऊं जहाँ पे वो टावर सा है, वहाँ पे लाइट का टावर है, वहाँ पे ही उन्होंने मिट्टी का जो है जो ईंट के भट्टे हैं वहीं पे लगाया था। और तभी, और इसकी ख़ास बात देखिए दोस्तों क्या है, इसमें ये जो आपको लाल लाल सा दिख रहा होगा, एक सुर्खी और चुन्ना टाइप का होता है, उसका इसमें यूज़ किया गया था। और कहीं भी सबसे बड़ी कमाल की बात दोस्तों ये है, देखिए आप, कहीं भी एक भी आपको सरिये का जो है नामो निशान भी नज़र नहीं आएगा। और इस पे को अंधाधुन जो लोड हैं, जो ट्रक हैं, अंधाधुन जाते हैं। अभी वैसे कुछ टाइम में इस पे को बहुत ज़्यादा ट्रक्स जो हैं ओवरलोड गए हैं, तो कुछ उस वजह से भी ये बेकार हो गया था। और कुछ इसकी एज सभी बताते हैं 200 साल तो अराउंड होगी ही, 200 से भी ज़्यादा होगी ये तो पता नहीं है। और उधर एक वो जो पुल है, जूम करके दिखाऊंगा आपको, वो जो पुल है उसके बीच से जो है, जो मैंने अपने फार्म हाउस में दिखाई थी वो जो नहर है, वो इसके बीच से जा रही है ऐसे करके इस साइड में। तो बस आज का कुछ ज़्यादा नहीं, मैंने सोचा कि चलो आपके साथ मैं ये क्लिप्स हैं जो ये भी शेयर कर दूं।
सो गाइस एक इन्फॉर्मेशन और थी तो मैं वो भी आपको बता दूं। आज भी जो पुराने जो तांत्रिक हैं हमारे यहाँ इलाके के आसपास के, सबसे ज़्यादा मोस्ट डेंजर जो है ये यही पैलेस माना जाता है। और वो बताते हैं कि यहाँ पे जो भी रहते हैं, एक पूरा जिस तरह शहर है कि वो उस तरह का है, पूरा का पूरा शहर है, पूरा का पूरा गांव है उन लोगों का। बट आज तक डैडी का फ़ोन आ गया था क्योंकि ताऊ जी को मुझे लेके जाना है, लेकिन आज तक का रिकॉर्ड है, मैं जैसे भी सुबह के टाइम अर्ली मॉर्निंग करता हूँ, मुझे तो आज तक कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुई है। और दोस्तों अगर वीडियो को अच्छी लगी हो तो आपको यार प्लीज़ यार लाइक करो, कमेंट करो, और ऐसे ही अमेजिंग वीडियो देखने के लिए मेरा YouTube channel Nonu guddan vlogs को सब्सक्राइब करो। Thank you.